कित्थोदा मुंडा है तू? मुंबई पुलिस क्राइम ब्रांच के जॉइंट कमिशनर रहे राकेश मारिया ने जब पंजाबी लहजे में यह सवाल पूछा तो सामने बैठा शक्स चौंक गया उसकी आँखों में पहचान लिये जाने का भाव कौन था? उसने जवाब दिया ओकारा ओकारा पाकिस्तान के पंजाब प्रांथ का एक जिला है राकेश ने अपने ससुर से इसके बारे में सुन रखा था थोड़ा और कुरेदने पर उन्हें एक और जवाब मिला मेरी पहचान हो गई तो भारत और अमरीका मेरे गाउं को बम से उड़ा देंगे राकेश सोचने लगे कि अगर उस रात सब कुछ सामने बैठे शक्स के मताबिक हुआ होता तो कलावा बांधे यह शक्स एक हिंदू आतंकवादी के तौर पर मर चुका होता उसका नाम समीर दिनेश चौधरी बताया जाता उसके पास से हैदराबाद के अरुनोदे डिगरी कॉलेज की आईडी मिलती उसके घर का पता 254 टीचर्स कालोनी नगर भावी बंगलूरू बताया जाता और यह सब कुछ फर्जी होता क्योंकि उस रात राकेश मारिया के सामने अजमल आमिर कसाब बैठा था 26 नवंबर 2008 को मुंबई पर हमला करने वाले 10 हमलावरों में से एक होम गार्ड्स के डारेक्टर जनरल पत से रिटायर हुए और मुंबई के पुलिस कमिशनर रहे राकेश मारिया ने एक किताब लिखी है जिसका नाम Let Me Say It Now है इस किताब में राकेश अपने हिस्से की कहानिया सुना रहे है मुंबई हमले और अजमल कसाब को लेकर उनके खुला से सुर्खियों में है राकेश ने अपनी किताब में लिखा है कि अगर कसाब उस फर्जी आईडी के साथ मर जाता तो अख़बारों की हेडलाइन चीख रही होती कि कैसे एक हिंदू आतंकवादी ने मुंबई पर हमला किया टीवी पत्रकार बंगलूरू में इखटे होकर उसके परिवार और पडोसियों का इंटर्व्यू ले रहे होते लेकिन ऐसा नहीं हुआ पाकिस्तान के फरीद कोट का अजमल कसाब मेरे सामने बैठा था और मैं उससे पूछ रहा था की करनाया है राकेश लिखते हैं कि धीरे धीरे कसाब ने सारी परतें खुली हमले के लिए भरती किये जाने से लेकर मुंबई में घुसने तक वह एक दिल्चस्प वाकया याद करते हैं कि कसाब और उसके साथ ही अलहुसैनी नाम की नाउ से मुंबई में दाखिल हुए थे वह लिखते हैं ये नाम 1993 में मुंबई सीरियल ब्लास्ट केस में भी सुनने को मिला था उस हमले में मुख्य आरोपी टाइगर मेमन के अपार्टमेंट ब्लॉक का नाम भी अलहुसैनी था पुलिस के मताबिक इसी इमारत में साजिश रची गई थी राकेश ने कसाब की सुरक्षा को लेकर कुछ ऐसी बाते दर्ज की हैं जिनका जिक्र संभवता पहले नहीं हुआ है वे लिखते हैं क्राइम ब्रांच के जॉइंट कमिशनर के तौर पर कसाब को जिन्दा रखना मेरी सबसे बड़ी प्राथमिकता थी लोगों और अफसरों का उसके प्रती बरताओ देखते हुए मैंने उसके गार्ड्स खुद चुने थे आयसाई और लशकर उसे किसी भी तरह खत्म करना चाहते थे ताकि हमले के एकलौते जिन्दा सबूत को मिटाया जा सके हमें भारत सरकार से खत मिला कि कसाब की सुरक्षा की पूरी जिम्मदारी मुंबई पुलिस की क्राइम ब्रांच पर है केंद्रिया जाच एजेंसियों से मिली जानकारी से पता चला कि पाकिस्तान ने कसाब को मारने का काम दाउद इबराहिम गैंग को दिया था उसे कुछ हो जाता तो सिर्फ मेरी नौकरी ही नहीं बलकि मुंबई पुलिस की प्रतिष्ठा दाओं पर थी कसाब की दो तस्वीरे इंटरनेट पर खूब इस्तिमाल होती है हाथ में 147 लिए कसाब की एक तस्वीर जो छत्रपती शिवाजी टर्मिनस की है और दूसरी फोटो मुंबई के एक पुलिस थाने की है उस दूसरी तस्वीर के बारे में मारिया लिखते है हमने बहुत साफधानी बढ़ती कि उसकी फोटो ना खीची जाए और कोई फोटो मीडिया के पास ना जाए जब कुरसी पर बैठे कसाब की फोटो मीडिया में चलने लगी तो हमें जटका लगा मैंने सभी अफसरों को किनारे बुला कर पूछा कदार कौन है सबने इंकार किया उनके चहरे से पता चल रहा था कि वे सच बोड़ रहे हैं फिर उन्होंने बताया कि केंदरी एजनसियों ने कसाब से पूछताच के लिए अपना एक अफसर मुंबई भेजा था मारिया के मताबिक तस्वीर से सरहत पार ये संदेश भेजना था कि सबसे बड़ा सबूत जो खुद कसाब है वे भारत के कबजे में है यह इसलिए महतुपूर्ण था क्योंकि पाकिस्तान हमले की जिम्मदारी लेने से इंकार कर रहा था पाकिस्तान ने शुरुवात में कसाब को अपना नागरिक मानने से इंकार कर दिया था हमले के कुछ महीनों बाद पाकिस्तानी सरकार ने कसाब के पाक नागरिक होने की पुष्टी की फिर एक स्थानिय न्यूस चैनल ने बताया कि कसाब मध्य पंजाब के फरीद कोट गाउं का रहने वाला है मुंबई हमले में 166 लोग मारे गए थे अजमल कसाब को 312 मामलों में अभियुक्त बनाया गया था स्पेशल कोट ने उस पर 86 आरोप तै किये थे और 6 मई 2010 को उसे मौत की सजा सुनाई गई थी तमाम कानूनी अधिकार आजमाने के बाद 5 नवंबर 2012 को राष्ट पती ने कसाब की दयायाच का खारिच कर दी थी फिर 20 नवंबर 2012 को सुबह 7.30 बजे पुने की यरवडा जेल में उसे फांसी की सजा दी गई मारिया लिखते हैं कसाब को बच्पन से बताया गया था कि भारत पाकिस्तान का दुश्मन है उसे भारत और दुनिया की कोई खास जानकारी नहीं थी उसे भरोसा था कि भारत अमरीका और इस्राइल पाकिस्तान और इसलाम के दुश्मन है उसका मानना था कि भारत में मुसल्मानों को नमाज नहीं पढ़ने दी जाती और अधिकारी मस्जितों में ताला लगा कर रखते हैं क्राइम ब्रांच के लॉक अप में जब उसके कानों में अजान की आवाज पढ़ती तो वह उसे अपनी मन घंद कल पना लगती इसका पता चलने पर मैंने एक गाड़ी में कसाब को मेट्रो सिनेमा के पास वाली मस्जित ले जाने को कहा अपनी आखों से लोगों को नमाज पढ़ते देख कर वहका बक्का रह गया कसाब पर केस चलने के दौरान 2008 में बीवी सी समवादाता अली सल्मान कसाब के गाउं पहुँचे थे बीवी सी ने ही पहली बार उनका घर दिखाया था कसाब की फासी के बाद BBC सम्वादाता शुमाईला जाफरी पाकिस्तान में कसाब के गाउं का माहौल जानने पहुँची थी वहां लोगोंने शुमाईला जाफरी से डंग से बात नहीं की कसाब का घर पूछने पर कुछ बच्चों ने शुमाईला को एक घर की तरफ भेजा घर में सननाटा पसरा था कैमरा परसन के घर की तस्वीर खीचने के दौरान कुछ लोग वहां पहुँचे और BBC टीम से लौट जाने को कहा और गली में मौजूद लोगों ने कसाब से जुड़ी कोई भी जानकारी होने से इंकार कर दिया इस्थानिये लोगों का कहना था कि वहां कसाब नाम का कोई शक्स रहता ही नहीं था उनके मताबिक यह पाकिस्तान को बदनाम करने की एक अंतराष्ट्य साजश है